अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, Sindhi Sikhya की एक और वीडियो में भली करे आया। मैं हूं माशूक और आप देख रहे हैं Sindhi Sikhya। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कुछ sindhi जुमले और आज की वीडियो तो बहुत ही ख़ास है क्योंकि आज की वीडियो मैंने एक टॉपिक पर बनाई है और टॉपिक का नाम है डर। डर को sindhi में कहा जाता है डप। तो आज हम बात करेंगे डर के ऊपर, वो भी sindhi to urdu जुमलों के साथ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और उन्हें पढ़ते हैं। तव्हांखे डप पवंदो आहे, आपको डर लगता है। तव्हांखे मतलब आपको, डप मतलब डर, लॻंदो या पवंदो, sindhi में दोनों अल्फाज यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर पवंदो लिखा लिखा है। तो तव्हांखे डप पवंदो आहे, आपको डर लगता है। पूरा जुमला होगा तव्हांखे डप पवंदो आहे, आपको डर लगता है। डप मतलब डर। न मूंखे डप नाहे पवंदो, नहीं मुझे डर नहीं लगता। न मतलब नहीं, मूंखे मतलब मुझे, डप मतलब डर, नाहे मतलब नहीं, पवंदो या लॻंदो मतलब लगता। तो पूरा जुमला होगा न मूंखे डप नाहे लॻंदो, नहीं मुझे डर नहीं लगता। तव्हां कंहिंखां डिॼंदा आहियो, आप किससे डरते हो। तव्हां मतलब आप, कंहिंखां मतलब किसी से, डिॼंदा मतलब डरते, आहियो मतलब है। तो डिॼण मतलब डरना। पूरा जुमला होगा, यहाँ पर मैंने डिॼंदा लिखा है तो इसकी मीनिंग होगी डरते। तो पूरा जुमला होगा हमारा तव्हां कंहिंखां डिॼंदा आहियो, आप किसी से डरते हो। मूंखे कुझु जानवरनि खां डप पवंदो आहे, मुझे कुछ जानवरों से डर लगता है। मूंखे मतलब मुझे, कुझु मतलब कुछ, जानवरनि मतलब जानवरों, खां मतलब से, डप मतलब डर, लॻंदो आहे या पवंदो आहे, लगता है। तो पूरा जुमला होगा मूंखे कुझु जानवरनि खां डप पवंदो आहे, मुझे कुछ जानवरों से डर लगता है। जीअं शींहं, नांग ऐं ॿिया कुझु जानवर, जैसे शेर, सांप और कुछ जानवर। जीअं मतलब जैसे, शींहं मतलब शेर, नांग मतलब सांप, ऐं मतलब और, ॿिया मतलब दूसरे, कुझु मतलब कुछ, जानवर मतलब जानवर। शींहं मतलब शेर और सांप को sindhi में कहते हैं नांग। तो पूरा जुमला होगा जीअं शींहं, नांग, शींहं, नांग ऐं ॿिया कुझु जानवर, जैसे शेर, सांप और कुछ जानवर।
आउं उन्हनि खां डिॼंदो आहियां, मैं उनसे डरता हूँ। आउं मतलब मैं, उन्हनि खां मतलब उनसे, डिॼंदो मतलब डरता, आहियां मतलब हूँ, उन्हनि खां मतलब उनसे। तो पूरा जुमला होगा, आउं उन्हनि खां डिॼंदो आहियां, मैं उनसे डरता हूँ। तव्हांखे सभ खां ज़्यादा डपु कॾहिं थियो? आपको सबसे ज़्यादा डर कब हुआ? तव्हांखे मतलब आपको, सभ खां मतलब सबसे, वधीक मतलब ज़्यादा, डपु मतलब डर, कॾहिं मतलब कब, थियो मतलब हुआ। तो पूरा जुमला होगा, तव्हांखे सभ खां वधीक डपु कॾहिं थियो? आपको सबसे ज़्यादा डर कब हुआ? जॾहिं आउं अकेलो झंग में वियो हुयसि। जब मैं अकेला जंगल में गया था। जॾहिं मतलब जब, आउं मतलब मैं, अकेलो मतलब अकेला, झंग में मतलब जंगल में, वियो मतलब गया, हुयसि मतलब था। तो पूरा जुमला होगा, जॾहिं आउं अकेलो झंग में वियो हुयसि, जब मैं अकेला जंगल जंगल में गया था। तूं कहिड़ी शइ खां, तूं कहिड़ी शइ खां सभ खां ज़्यादा डिॼंदो आहीं? तुम कौन सी चीज़ से सबसे ज़्यादा डरते हो? तूं मतलब तुम, कहिड़ी मतलब कौन सी, शइ मतलब चीज़, खां मतलब से, सभ मतलब सब, खां मतलब से, ज़्यादा मतलब ज़्यादा या वधीक, sindhi में वधीक भी कहा जा सकता है और ज़्यादा, मैंने यहाँ पर ज़्यादा लिखा है, मुझे यही अच्छा लगा लिखने में। तो ज़्यादा मतलब ज़्यादा, डिॼंदो मतलब डरते, आहीं मतलब हो। तो पूरा जुमला होगा, तूं कहिड़ी शइ खां सभ खां ज़्यादा डिॼंदो आहीं? तुम कौन सी चीज़ से सबसे ज़्यादा डरते हो? आउं नांगनि खां सभ खां ज़्यादा डिॼंदो आहियां। मैं सांपों से सबसे ज़्यादा डरता हूँ। आउं मतलब मैं, नांगनि मतलब नांगनि खां मतलब सांपों से, सभ खां मतलब सबसे, ज़्यादा डिॼंदो ज़्यादा डरता, आहियां मतलब हूँ। तो पूरा जुमला होगा, आउं नांगनि खां सभ खां ज़्यादा डिॼंदो आहियां। मैं सांपों से सबसे ज़्यादा डरता हूँ। मूंखे एतिरो बि डपु न आहे थींदो, मुझे इतना भी डर नहीं लगता। मूंखे मतलब मुझे, एतिरो बि मत इतना भी, डपु मतलब डर, नाहे मतलब नहीं, लॻंदो मतलब थींदो या लॻंदो। मैंने यहाँ पर थींदो लिखा है, मूंखे एतिरो बि डपु न आहे थींदो, मुझे इतना भी डर नहीं लगता। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।